हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज हम करें हमारी worksheet नंबर 61 math की रचनाएं। बच्चों, एक रेखाखंड के लंब समद्विभाजक खींचने के लिए मैं रेखाखंड के दोनों बिंदुओं, अंत बिंदुओं से रेखाखंड की लंबाई के आधे से अधिक त्रिज्या को लेकर रेखाखंड की दोनों ओर से एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हुए चाप लगाएंगे। तो ये चाप एक दूसरे के जिन बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करेगा उसे मिलाने पर हमें रेखाखंड का लंब समद्विभाजक प्राप्त होगा। हाँ, ये हमें बता रहा है कि हमें कोई भी अगर हम लंब समद्विभाजक जाना चाहते हैं, लंब समद्विभाजक का मतलब क्या होता है कि कोई एक रेखाखंड है उसे एक लाइन जो है उसे दो टुकड़ों में बांट रही है, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं लंब समद्विभाजक। तो वो हम कैसे बनाएंगे वो हमें बताना बता रखा है कि कैसे बनाएं आप। यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी दे रखा है कि एग्जाम्पल में आपको क्या करना है। चलिए हम इस इससे देखते हैं कि मैं क्या बताती हूँ आपको। देखिए कि हम क्या करेंगे, हमने एक लाइन खींची, ठीक है, ये कितनी लाइन है, कितनी लंबी है, 9.5 सेंटीमीटर की है। अब हमने इसको केंद्र मान के प्रकार लेंगे और यहाँ से एक, एक चाप खींचेंगे। चाप कितना लंबा खींचना है, इसके आधे से थोड़ा ज़्यादा, ठीक है, इतना आप ले लीजिए चाप को और पेंसिल और प्रकार को इतना लंबा खींच लीजिए। और फिर आप क्या करेंगे, यहाँ पे चाप लगाएंगे और फिर ए को केंद्र मानेंगे, फिर यहाँ पर एक और चाप लगाएंगे, ठीक है। और सेम हम यहाँ पे करेंगे कि ए को केंद्र मान के एक यहाँ पे चाप लगाएंगे और बी को केंद्र मान के एक यहाँ पे चाप लगाएंगे और फिर इस लाइन को मिला लेंगे, ठीक है। इस लाइन को मिला लिया तो ये क्या है, हमारा समद्विभाजक बन गया इसका। चलिए दूसरा हमको बता रहा है कि एक 5.5 भुजा वाले एक समद्विबाहु त्रिभुज की आपको रचना करनी है। समबाहु के त्रिभुज का मतलब क्या होता है कि जिसको तीनों भुजाएं क्या होती है, बराबर होती है। तो आप इसे कैसे बनाएंगे, तीनों भुजाएं बराबर है तो फिर से देखिए सेम वही चीज़ आपको प्रोसेस करना है कि आप पहले एक 5.5 सेंटीमीटर का हमने एक लाइन खींची, स्केल से माप लिए, ठीक है। फिर हम प्रकार लेंगे और पेंसिल को लगाएंगे साथ में और फिर 5.5 के हिसाब से ही हम प्रकार को खींच लंबा करेंगे। उसके बाद हम सी को केंद्र मान के, ये सी है हमारा, सी को केंद्र मान के हम क्या करेंगे, यहाँ पर 5.5 का सेंटीमीटर का एक चाप लगाएंगे और फिर हम बी को केंद्र मानेंगे और फिर एक और चाप लगाएंगे, यहाँ पर कौन सा होगा 5.5 सेंटीमीटर का। तो ये फिर हम उस लाइन को मिला लेंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा समबाहु त्रिभुज बन गया, ठीक है। आसान है ना। और जो हमने किया है हम उसे बस लिखते रहना है कि हमने क्या किया। देखिए लिखने का कुछ प्रक्रिया इस तरीके से है, जैसे समबाहु त्रिभुज की सभी भुजाएं बराबर होती है। समबाहु त्रिभुज में A B C, A B बराबर होगा बी सी के, बी सी बराबर होगा सी ए का और तीनों किसके बराबर हो गए 5.5 सेंटीमीटर के। फिर हम लिखते हैं कि आखिर हमने रचना कैसे की। पहले 5.5 सेंटीमीटर लंबाई का हमने एक रेखाखंड खींचा, कौन सा, बी सी। फिर हमने बी और सी को केंद्र मानकर 5.5 सेंटीमीटर त्रिज्या की दो चाप खींची है जो परस्पर बिंदु ए पे प्रतिच्छेद करे, यानी कि जो बिंदु है हमारा ए, इस पे हमारे क्या करें, प्रतिच्छेद कर रही है दोनों। अब बिंदु ए को बी और सी से मिलाइए, इस तरह से हमें त्रिभुज ए बी सी प्राप्त होता है। चलिए हम क्वेश्चन करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन कहता है एक त्रिभुज पी क्यू आर की रचना करनी है। दिया गया है पी क्यू चार सेंटीमीटर है, Q R three point five centimetre और पी आर हमारा चार सेंटीमीटर है। ये किस प्रकार का त्रिभुज है हमसे पूछा भी गया है।
चलिए हम इसका करते हैं। पहले हमने लिख लिया कि पी क्यू हमें चार है, Q R three point five है और पी आर हमारा चार सेंटीमीटर है। इसमें देखिए आपको क्या दिख रहा है कि आपकी जो ये वाली है और ये वाली है दोनों क्या है, भुजा बराबर है, ठीक है, दोनों चार सेंटीमीटर है। और जब दो भुजा बराबर होती है तो क्या होती है, समबाहु त्रिभुज बन जाता है। अब देखिए हम इसकी रचना पहले हम बना लेते हैं आपका त्रिभुज। देखिए आपको थ्री पॉइंट फाइव आपका क्यू आर है, ठीक है, तो मैंने इसको क्यू आर मान के रखा, ये हमारा क्यू आर मैंने इसे माना, ठीक है, ये हमारा क्या है, त्रिभुज है जिसे तीन थ्री पॉइंट फाइव मैंने सेंटीमीटर का स्केल से खींचा। फिर उसके बाद मैंने आर को केंद्र माना और क्यू को केंद्र माना। फिर मैंने चार सेंटीमीटर को बीच में गैप लिया स्केल और पेंसिल और प्रकार के बीच में, और फिर देखिए मैंने उसको यहाँ पे एक चाप लगाया, केंद्र माना किसको, इसको माना केंद्र, और फिर यहाँ से इसको इस चाप लगाया, फिर क्यू को केंद्र मान के फिर एक और चाप लगाया। अब चाप लगाया तो क्या हुआ, फिर हमारा ये पी पे मिल रहा है दोनों, और फिर उसको मैंने यहाँ से ऐसे जोड़ दिया, ठीक है। अब जोड़ दिया तो ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा त्रिभुज बन गया। अब देखिए इसको लिखना कैसे है, पहला 3.5 सेंटीमीटर का मैंने एक रेखाखंड खींचा क्यू आर, क्यू को केंद्र मानकर चार सेंटीमीटर का चाप खींचा और आर को केंद्र मानकर भी मैंने चार सेंटीमीटर का चाप खींचा। दोनों चाप बिंदु पी पर मिल रहे हैं, कहाँ पे मिल रहे हैं, पी पे मिल रहे हैं। इस प्रकार से हमारा त्रिभुज जो है पी क्यू आर हमें प्राप्त हो जाता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हमारा कहता है कि 10.3 सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींचकर उसका लंब समद्विभाजक खींचिए, ठीक है। हमें लंब समद्विभाजक बनाना है तो फिर नीचे पहले मैंने इसकी रचना लिखी हुई है, आ, हम पहले यहाँ देखते हैं, ठीक है। आपका देखिए इसे ध्यान से कि ये मेरा three, seven, three, ten zero point three centimetre का मेरा एक क्या एक लंबाई है, और फिर मैंने इसको बी को केंद्र माना और ए को केंद्र माना, ठीक है। और मैंने क्या किया, त्रिज्या से थोड़ा लंबा लेके प्रकार और पेंसिल को लंबा किया, और फिर मैंने बी को केंद्र मानकर फिर मैंने एक यहाँ पर चाप खींचा और ए को केंद्र मान के फिर एक यहाँ पे चाप खींचा, ठीक है। और सेम मैंने क्या किया, ऊपर में भी सेम मैंने वैसे ही किया, बी को केंद्र मान के मैंने सी पे चाप खींचा और ए को केंद्र मान के मैंने चाप खींचा, फिर मैंने सी और डी दोनों को मिला लिया, ठीक है। तो ये मेरा क्या बन गया, ए बी जो है टेन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर का ये समद्विवाहक, समद्विवाहक है, ठीक है, समद्विभाजक है सी और डी। अब इसकी जरा हम संरचना लिखते हैं, रचना लिखते हैं, कैसे लिखेंगे। एक रेखाखंड ए बी है जो कि टेन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर खींचा, ए और बी को केंद्र मानकर हमने दस पॉइंट टेन पॉइंट थ्री से आधे से अधिक त्रिज्या लेकर हमने ए बी के दोनों तरफ से चाप लगाया जो कि बिंदु सी और डी है। दोनों बिंदु सी और डी को मिलाया जो सी डी रेखाखंड है अब ए बी का लंब समद्विभाजक है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको, और ये आप आसानी से कर भी लेंगे। दूसरा तीसरा आपका क्वेश्चन पहले क्या कहता है, तीसरा क्वेश्चन कहता है आपका कि 4.3 सेंटीमीटर वाले एक समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए। समबाहु त्रिभुज यानी कि उसकी तीनों भुजा बराबर होगी।
समबाहु त्रिभुज की सभी भुजा बराबर होती है। तो देखिए आपको क्या करना है, 4.3 लेना है। तो हमने क्या किया, पहले स्केल से 4.3 लिया, फिर हमने बी को केंद्र माना और सी को केंद्र माना। फिर हमने बी को केंद्र मान के 4.3 के ही गैप पे प्रकार और पेंसिल के बीच में गैप मान रखा, फिर हमने एक चाप लगाया, फिर सी को केंद्र मानकर हमने फिर एक और चाप लगाया। इस चाप का जो हमने लगाया उसे हम फिर ऐसे मिला देंगे, ठीक है, बी और सी से। तो ये हमारा त्रिभुज बन गया, ठीक है। अब देखिए समबाहु त्रिभुज की सभी भुजाएं बराबर होती है, तो त्रिभुज ए बी सी में क्या होगा, ए बी बराबर है बी सी और बी सी बराबर सी ए के, और सब कितने 4.3 सेंटीमीटर। फिर 4.3 सेंटीमीटर के हमने एक रेखाखंड खींचा जो कि क्या होगा हमारा बी सी है, ठीक है। फिर दूसरा बी और सी को केंद्र मानकर 4.3 का चाप खींचा हमने, दोनों चाप बिंदु ए पर मिल रहे हैं, ए को और बी, ए को बी से मिलाया और सी को ए से मिलाया, ए को हमने दोनों बी और सी से मिला लिया। इस प्रकार से हमारा त्रिभुज जो है ए बी सी हमें मिल जाता है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो समझ में आएगा। इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर जरूर करिएगा। और भी videos देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.